दो दोस्त एक गने जंगल से गुजर रहे थे जब उन्होंने देखा कि एक बालू उनकी तरफ आ रहा है तो उनमें से एक शीक रही उन्चे व्रिक्ष पर छड़ गया और चुप गया परन्तु दूसरा दोस्त कुछ समझ नहीं पा रहा था कि क्या करे वह असाहाय से कड़ा रह गया तब उसे अपनी पाच्छाला का एक सबक याद आया कि बालू मरे हुए आदमी का शिकार नहीं करते वह बिल्कुल एक उम्रत व्यक्ति की भांती तरती पर सास रोक कर सीधा लेट गया बालू उसके पास आया और उससे सोंग कर चला गया तोड़ी देर बाद उसका मित्र पेट से उतर कर आया और उससे पूछने लगा मित्र बालू ने थमारे कान में क्या पुद पुद आया उसने उतर दिया बालू ने कहा कि संकट की कड़ी में जो बाग जाये वह सच्छा मित्र नहीं होता